गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नई वीडियो में। देखिए तो आज हम इस बात करेंगे कि आप सभी ने जो एग्ज़ाम दिया था दिसंबर में, ठीक है, और जो एग्ज़ाम स्टार्ट हुए थे दो दिसंबर से लेकर के नौ जनवरी तक चले थे, ठीक है। बहुत सारे जो बच्चे थे उनके कम मार्क्स आए थे, या बहुत सारे बच्चों क्या हो गए थे इग्नू की तरफ से वो क्या हो गए थे, फेल हो गए थे, ठीक है। अगर आप फेल हो गए थे, आपके कम मार्क्स आए थे, तो आप सभी ने रिवैल्यूएशन के लिए, रिवैल्यूएशन का मतलब है आपने दोबारा उसके साढ़े सात सौ रुपये अप्लाई किए होंगे या सौ रुपये का अप्लाई फोटो कॉपी मंगवाई होगी, तो रिवैल्यूएशन रिजल्ट की जो अपडेट है वो इग्नू की तरफ से आ गई है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 21 मार्च 2023 को इग्नू के रिवैल्यूएशन की ये दूसरी अपडेट है। इससे पहले जो अपडेट किया गया था वो शायद अट्ठारह सोलह तारीख की जो अपडेट थी उसमें भी रिवैल्यूएशन की अपडेट आई थी, ये दूसरी है। तो अगर आपने दिसंबर 2022 में एग्ज़ाम दिया था, आपकी बैक थी या आप कहीं मार्क्स कम थे, तो अगर आपने रिवैल्यूएशन में इग्नू यानी रीचेकिंग सात सौ पचास रुपये अगर आपने लगा करके रिवैल्यूएशन के अप्लाई किया था, तो आप सभी लोग अपना रिजल्ट क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आकर के अपना चेक कर सकते हैं। आप अपना इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर लिखिएगा, सबमिट पर क्लिक कर देना। अगर आपका रिजल्ट आया होगा तो आपको यहाँ पर ज़रूर शो करेगा। अगर आपके मार्क्स अपडेट हो गए होंगे, बढ़ गए होंगे, जैसे मान लो किसी स्टूडेंट ने रिवैल्यूएशन के अप्लाई किया, उसके मान लो ट्वेंटी मार्क्स थे, ठीक है, बैक थी, और मान लो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट आया तो उसके फोर्टी फाइव हो गए, तो ग्रेड कार्ड में फोर्टी फाइव अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। कई बार बच्चे मेरे से पूछते हैं, जैसे मान लो कि एक बच्चे ने एग्ज़ाम दिया, उसके फिफ्टी फाइव मार्क्स आए, ठीक है, फिफ्टी फाइव मतलब पास है, लेकिन फिर भी कई बार बच्चों को लगता है कि मेरे मार्क्स ज़्यादा आने चाहिए थे, इस वजह से कई बार बच्चे क्या कर देते हैं, रिवैल्यूएशन में सात सौ पचास रुपये डाल देते हैं। तो मान लो अगर आपका फिफ्टी फाइव था, रिवैल्यूएशन में आपके फिफ्टी मार्क्स रह गए, तो आपका फिफ्टी मार्क्स नहीं होगा, फिफ्टी फाइव ही काउंट, यानी जो ज़्यादा होगा उसी को काउंट किया जाता है, ठीक है, माइनस वाला नहीं काउंट किया जाता है। कहने का मतलब है कि अगर कोई बच्चा रिवैल्यूएशन अप्लाई करता है, मान लो वो पास है, पचास नंबर थे, रिवैल्यूएशन के बाद उसके चालीस नंबर हो गए, तो चालीस नहीं माना जाएगा, पचास ही माना जाएगा। रिवैल्यूएशन में अगर आपके मार्क्स बढ़ते हैं, मान लो कि आपके मार्क्स चालीस थे, ठीक है, आपके मार्क्स साठ हो गए, सिक्सटी हो गए, तो सिक्सटी आपका ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिया जाएगा, आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जिस भी बच्चे के कम मार्क्स आते हैं इग्नू में, ठीक है, या मान लिया आप फेल हो जाते हैं, तो आप रिवैल्यूएशन इसको इग्नू की लैंग्वेज में बोलते हैं, और बाकी जगह पर जैसे बच्चे रीचेकिंग बोलते हैं, कॉपी को दोबारा चेक करवाना करवाया जाता है, वही यहाँ पर रिवैल्यूएशन होता है। तो इसके लिए आपको क्या पता है क्या करना पड़ता है, सात सौ पचास रुपये आपको लगाना पड़ता है एक पर सब्जेक्ट है, एक सब्जेक्ट के लिए सात सौ पचास, सौ रुपये लगा करके आप फोटो कॉपी भी देख सकते हैं, ठीक है। और रिवैल्यूएशन आप ओनली एक बार ही अप्लाई कर सकते हैं, ये नहीं कि भाई मान लो आपने रिवैल्यूएशन लगाया, आपके सिक्सटी मार्क्स से आपके सिक्सटी से फिफ्टी हो गए, तो ऐसा नहीं दोबारा कर, एक ही बार आप रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जिसने भी रिवैल्यूएशन अप्लाई किया, रिजल्ट आ गया, आप सभी लोग जा करके अपने अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अगर आपका आएगा तो मुझे ज़रूर बताइएगा। किसी का मेरे पास अभी डाटा नहीं, नहीं तो मैं आपको ज़रूर दिखाता किसका रिजल्ट आया है किसका रिजल्ट नहीं आया। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। इससे रिलेटेड मैंने वीडियो नहीं बनाया था और मैंने एक बार बोला था कि मैं वीडियो ज़रूर बना दूंगा। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। अगर आपको कुछ पूछना हो इसके बारे में तो आप मेरे से ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा, आया आप मेरे पास मेल भी कर सकते हैं। अगर आप बीएजी के स्टूडेंट हैं, मान लो कि बहुत सारे, मान लीजिए आप बीएजी या एमए हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं, ठीक है, आप बीएजी में किसी भी ईयर से हैं या आप एमए हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं, तो आप मेरे, मैं आपको क्लास ज़रूर पढ़ा दूंगा, ठीक है, मैं पढ़ा भी रहा हूँ, कोई पैसे देने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं उसे ऑनलाइन ही क्लास पढ़ाता हूँ, तो आप लोग आकर के भी पढ़ सकते हैं। चैनल पर भी आपको, मेरे चैनल पर लगातार आपको history, political science, Hindi, sociology, इसकी जो बीए बच्चे करें उनकी क्लास लगातार मिलती रहती है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपका कोई फ्रेंड है तो उसको भी ज़रूर बताइएगा कि वो आकर के चैनल से पढ़ाई कर सकता है। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।